सो दोस्तों, आपने एकदम थंबनेल पर सही पढ़ा है। मैं आज बात करने वाला हूं एक ऐसी डिवाइस के बारे में जो बहुत ही छोटी है और जिसको जाना जाता है वर्ल्ड का सबसे छोटा UPS. जी हां, वो आपके काम को इस तरह से आसान कर देने वाला है जिसके बारे में कभी आपने सोचा ही नहीं होगा। जानना चाहते हैं, देखना चाहते हैं क्या वो आपके लिए कर सकता है, सब कुछ बताऊंगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाकर आपको हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि हम हमारे चैनल के ऊपर CCTV या फिर electronic security से रिलेटेड काफी सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहते हैं। इसके अलावा अगर आप इस बिजनेस के अंदर ग्रोथ करना चाहते हैं, कैसे शुरू करूं ये आपको पता नहीं है, शुरू करने के बाद में आपको क्या करना है ये नहीं पता, तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी काफी सारे कोर्सेज बनाए हैं जो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर मिल जाएंगे या फिर हमारी वेबसाइट के ऊपर जाकर आप बाय कर सकते हैं। लाइफ टाइम फ्री के लिए है, अगर एक बार पे करना है और लाइफ टाइम उसको कभी भी आप यूज कर सकते हैं। सो वीडियो को शुरू करते हैं। सो, दोस्तों, ये है मेरे हाथ में वर्ल्ड का सबसे छोटा UPS. जी हाँ, ये आता है kinelec DC UPS इसको बोलते हैं। ऑपरेशन 24/7 चलने वाला है, मतलब ऐसा नहीं कि जब पावर बैंक ये यूज होने वाला है। लाइट वेट है बट ऑब्वियसली काफी छोटा बॉक्स है तो लाइट वेट है। Deep and over charging protection इसके अंदर दिया गया है, यानी कि इसके अंदर जो है ना चार्जिंग प्रोटेक्शन किस तरह का है कि अगर ये ओवर चार्ज हो जाए तो भी ये खराब नहीं होता। मोस्ट ऑफली फोन के अंदर या फिर ऐसी डिवाइस में आपने देखा होगा राइट कि जब उसको कंटिन्यू आप चार्जिंग पे लगा के रखोगे तो उसकी बैटरी फूल जाती है। सो वो इसमें नहीं होने वाला है। ये इंडोर यूज कर सकते हैं, आउटडोर के लिए इसको नहीं बनाया है। और जीरो लैग स्विचिंग है, मतलब कि अगर पावर गया तो ऐसा नहीं होगा कि जस्ट फ्रिक्शन ऑफ सेकंड के लिए बंद होगा, नहीं होने वाला है, नहीं आपका इंटरनेट बंद होने वाला है, वो कंटिन्यू चलने वाला है। सो इसके अंदर जीरो लैग स्विचिंग दी हुई है। इसके अलावा ये ब्रांड जो kinelec है वो क्या-क्या बनाती है उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन आप यहां पर देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। इसको कैसे इंस्टॉल किया जाए वैसे तो मैं पूरे वीडियो में बताने वाला हूं, लेकिन फिर भी अगर आप क्विकली समझना चाहते हैं तो आप मेरी स्क्रीन को पोज कर सकते हैं और आपको यहां पर सब चीजें देखने के लिए मिल जाएगी। ये जो डिवाइस है वो कहाँ यूज हो सकता है, तो वो ये वाईफाई Router के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं, सेट टॉप बॉक्स के लिए यूज कर सकते हैं, कॉर्डलेस फोन के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं, Router CCTV camera के लिए यूज कर सकते हैं और लो पावर 12 वोल्ट डीसी डिवाइसेस अगर कोई भी है इसके अलावा जो आप जिसमें काम करते हैं या फिर जिसकी आपको जरूरत पड़ती है वहां पर इसको यूज कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले इसकी unbox करते हैं। सो unbox करना इज वेरी इजी, बहुत ही सिंपल सा बॉक्स है और इसके अंदर आपको कुछ इस तरह का एक डिवाइस देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा यहां पर एक और छोटा सा बॉक्स देखने के लिए मिलता है और ओपन करते हैं तो इसमें आपको मिलेगा एक कनेक्टर, जी हाँ, और इसके अलावा एक और छोटा सा केबल है। भाई कहाँ छुप गया तू, बहुत छोटा है ना तो वो छुप जाता है।
कुछ भी कुछ भी।
सो इसको थोड़ा सा दोनों तरफ से ओपन करके निकाल लेते हैं। ठीक है, ये यहाँ पर निकल गया। तो दोस्तों अभी हमारे सामने है ये बहुत ही लाइट वेटेड बट ऑब्वियसली करीबन 50 ग्राम से 80 ग्राम के आसपास का डिवाइस होना चाहिए। यहाँ पर kinelec की आपको ब्रांडिंग देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर देखें साइड में तो 12 वोल्ट आउट एंड 12 वोल्ट इन क्या है और कैसे काम करेगा बताता हूं। यहां पर आपको कुछ यहां पर इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि क्या इसमें यूज किया गया है, क्या वार्निंग्स है, उसके बारे में बात की गई है। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं है। अब बहुत ही सिंपल है। सो दोस्तों होता क्या है एक्चुअली कि आपके पास में फॉर एग्जांपल कोई ऐसा Router है या फिर कोई ऐसी डिवाइस यूज कर रहे हैं जो 12 वोल्ट पे चलती है, 1 एम्पियर पे चलती है। अब होता क्या है कि जब हमारे पास में इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन आता है तो वो कभी भी पावर गया तो उसके अंदर वो जो इंटरनेट होगा वो बंद हो जाएगा। अगर आप वीडियो कॉलिंग के ऊपर बात कर रहे हैं तो वो वीडियो कॉलिंग बंद हो जाएगी। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं तो बट ऑब्वियसली वो उन्हीं लोगों को पता है जो इसमें ट्रेडिंग करते हैं, और थोड़ी देर के लिए इंटरनेट गया तो उनका जो सौदा होता है, मतलब वो जो ट्रेड कर रहे होते हैं वो ट्रेड उनका गलत हो सकता है या फिर वो ट्रेड से वो चूक सकते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन क्लासेस के अंदर इंटरनेट में काफी सारे यूजेस आते हैं, तो ऐसी जगह के लिए ये स्पेशल डिवाइस है। अब फॉर एग्जाम्पल ये मेरा Router है। अब एक्चुअली करते क्या है हम लोग, ये हमारे पास में Router का एडेप्टर है, ये हमने पावर दे दिया और पावर देने के बाद में हमने इसके अंदर यहां पर लगा दिया। एक्चुअली ये एक्चुअल होता है प्रोसेस। अब पावर गया तो ये Router बट ऑफ से बंद होगा या फिर थोड़ी देर के लिए भी बंद और कट ऑफ हो सकता है। अब ये डिवाइस कैसे यूज होगा, मैंने इसको निकाला, अब मैंने ये डिवाइस लिया, इस डिवाइस के इन के अंदर यहां पर जो आप इन देख रहे हैं, इनके अंदर मैंने इसको लगा लिया, रेड कलर की लाइट, इसके साथ में आपको ये केबल मिला है, इस केबल को ओपन कर लीजिए, ये डीसी टू डीसी केबल है, मैंने यहां पर दिया आउट में। अब मैं इसको लगा दूंगा यहां पर इसी Router के अंदर, इसके डीसी के इन में। अब एक्चुअली दोस्तों यहां पर क्या होगा कि अगर पावर गया तो ये जो डिवाइस है वो है 2400 mAh की बैटरी इसके अंदर लगी हुई है। अब ये जो 24 mAh की बैटरी है, इस बैटरी के थ्रू इसको पावर मिलता रहेगा। अब दोस्तों यहां पर क्या होगा कि अगर पावर गया, फॉर एग्जांपल मैंने इसको यहां से निकाल दिया, निकालने के बाद भी आपका Router यहां पर देखिए ये लाल लाइट अभी भी आ रही है, मतलब कि इसको पावर कंटिन्यू मिलता ही रहेगा। अगर वो पावर 2 घंटे तक भी ना आए तो भी आप यहां पर 2 घंटे तक बिना इंटरप्शन के इस Router का यूज कर सकते हो। ये सबसे बड़ी खूबी है। अब ये तो हो गई इंटरनेट या फिर Modem या फिर Router के यूज के लिए बात। बहुत सारी डिवाइस ऐसी होती है जहां पर उनकी जो डीसी पिन होती है वो पतली होती है, तो यहां पर इन्होंने कनेक्टर भी दिया हुआ है। हर एक छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखा गया है। तो इस कनेक्टर को यहां पे निकालेंगे, यहां पर लगाएंगे और आपकी जिस डिवाइस में पतली पिन वाला ये जो डिवाइस लगेगा उसके अंदर आप इसको लगा देंगे। सो इस तरह से भी इसको यूज किया जा सकता है। अब ये चलेगा कुछ इस तरह से कंटिन्यूस। अब यहां पर आप फॉर एग्जांपल CCTV इंडस्ट्री के अंदर काम कर रहे हैं तो आपके साथ में क्या होता है कि आप कहीं पर कैमरा देखने के लिए चढ़े कहीं पे ऊपर की साइड में, और वहां पर आप देखते हैं कि यार पावर आ रहा है या नहीं आ रहा है, मतलब कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो पीओई स्विच की प्रॉब्लम है या फिर आपकी पावर सप्लाई की प्रॉब्लम है या नहीं है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा कि आपको पीओई स्विच एक्स्ट्रा लेके जाना पड़ेगा या फिर आपको एक पावर सप्लाई अलग से कैरी करनी पड़ेगी। उसकी जगह पे आपको करना है सिर्फ ये वाला डिवाइस कैरी करिए और आप यहां पर क्या करेंगे, ये आपका कैमरा है, आप ऊपर चढ़े हैं, पावर बैंक की साइज है लेकिन पावर बैंक जितना हैवी नहीं है। मैंने यहां से निकाला, डीसी पिन के अंदर डाल दिया, हमारा कैमरा ऑन। सो बहुत ही सिंपल हो जाएगा आपके लिए, कोई भी ट्रबल शूटिंग करनी हो उसके लिए डिवाइस बहुत ही काम का है। अगर मैं इस डिवाइस के बारे में और डिटेल में बताऊं तो जैसा कि मैंने बताया इसके अंदर दो सेल लगे हुए हैं, मतलब कि 1200 mAh का एक सेल है, तो इसके अंदर जो इसका बैकअप है वो है 24 mAh का। लेकिन अगर आपकी रिक्वायरमेंट कुछ कस्टमाइजेशन वाली है कि आप ये चाहते हैं कि इससे ज्यादा आपको पावर बैकअप चाहिए, तो भी आप यहां पर इस ब्रांड को कनेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं, वहां पर जाकर आप इसके अंदर जो भी पावर बैकअप बढ़ाना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप कस्टमाइज करवा सकते हैं। आपको जैसा डिवाइस चाहिए वैसा डिवाइस ये जो कंपनी है वो आपको कस्टमाइज करके दे सकती है। इवन अगर आप सिंगल पीस खरीदना चाहते हैं, अगर मैं इसकी कॉस्टिंग के बारे में बात करूं, ओवरऑल आप एक कंसेप्ट तो समझ गए होंगे कि इस छोटे से UPS का काम क्या है। अगर मैं इसकी कॉस्टिंग की बात करूं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, वहां पर जाकर आप इसको बाय कर सकते हैं। ओनली 1200, मतलब कि बारह सौ रुपए में आपको ये डिवाइस आपके घर पर बैठकर आपको मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं यहां पर क्वांटिटी में ऑर्डर करना इस तरह की चीजों को, तो भी आप यहां पर डिस्क्रिप्शन के अंदर जो मैं आपको कॉन्टैक्ट डिटेल दे रहा हूं वहां पर बात करके आप वहां पर क्वांटिटी जनरेट करवा सकते हैं, कस्टमाइज करवा सकते हैं। जब मैंने इस प्रोडक्ट के बारे में सुना तो एक्चुअली ये प्रोडक्ट मुझे काफी इंप्रेसिव लगा। प्रोडक्ट में बहुत कुछ नया टेक्नोलॉजी नहीं है, लेकिन ये जो टेक्नोलॉजी है यानी कि जो प्रोडक्ट बनाया गया है जिस सोच के साथ में ना, वो कई लोगों के काम को आसान कर देने वाला है। सोचिए बैग के अंदर सिर्फ आपको इतनी सी एक डिवाइस रखनी है, आप कहीं पे भी ट्रबल शूटिंग करने के लिए जाओ आपका काम हो जाएगा। अगर आप वहां कहीं पर ये चाहते हैं कि पावर इंटरप्ट ना हो, आप ये डिवाइस लगा लो, बीच में ही ये डिवाइस आएगा, आपका कभी भी इंटरनेट कनेक्शन बंद नहीं होगा। ऐसी बहुत सारी डिवाइस जो 12 वोल्ट 1 एम्पियर पे चलती हो, आप इस डिवाइस का यूज कर सकते हैं। ओवरऑल इस डिवाइस के लिए अगर मैं स्टार की बात करूं तो 10 आउट ऑफ 10 है, क्योंकि इसका कुछ भी डिसएडवांटेज तो मुझे लग ही नहीं रहा। सो 10 आउट ऑफ 10 ही दूंगा। ये जो ओवरऑल वीडियो है मैंने एक छोटा सा बनाया है और आप लोगों की इंफॉर्मेशन के लिए बनाया है कि इस तरह के भी डिवाइसेस मार्केट में अवेलेबल हैं। सो वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बट ऑब्वियसली क्योंकि इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो आप चाहते हैं, कमेंट में यह भी बताइए कि आप और किस तरह की प्रॉब्लम के साथ में फेस हो रहे हैं, ताकि मैं ऐसी कोई डिवाइस को ढूंढूं, ऐसे कुछ लोगों से बात करूं जहां से मैं आपके लिए ऐसे कुछ वीडियो लेके आऊं, ताकि आपको पता चले कि यार मार्केट में ऐसे भी डिवाइसेस मिल रहे हैं और वो कहां मिल रहे हैं और कैसे मैं आप लोगों को कनेक्ट करवा सकता हूं। सो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को करिएगा लाइक, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी नए वीडियो में इसी तरह के कोई नए इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।